जब भी हम कोई पेन परचेस करते हैं तो हमें तीन निब साइज बहुत कॉमनली देखने को मिल जाते हैं 0.5 mm, 0.7 mm and 1 mm nib size. तो ये जो आप सुनते हैं 0.5, 1 mm, ये बेसिकली निब का डायमीटर होता है। अब जितना बड़ा डायमीटर होगा उतना ज़्यादा इंक फ्लो होगा। अब आप यहाँ पे देख सकते हैं जो हमारे पास 0.5 mm का निब साइज होता है ये बेस्ट होता है उन लोगों के लिए जो कि कर्सिव हैंड राइटिंग में लिखते हैं एंड जिनके लेटर्स बहुत ही प्रिसाइज बनते हैं, क्योंकि 0.5 mm से इससे आपको बहुत ही क्लैरिटी मिलती है लिखने में। वहीं पे अगर हम बात करें पॉइंट सेवन एम की तो ये उन लोगों के लिए बेस्ट है जो बेसिकली थोड़ा सा बड़ा फॉन्ट स्टाइल लिखते हैं एंड जिनको थोड़ा ज़्यादा स्मूथ पेन पसंद है। पॉइंट फाइव एम कई बार स्क्रैची फील हो सकता है बट पॉइंट सेवन हमेशा ही स्मूथ फील होता है। एंड अगर बात करें वन एम की तो ये मैं उन लोगों को रिकमेंड करूंगा जिनकी राइटिंग बहुत बड़ी है एंड या फिर जो लेटर्स में बहुत ज़्यादा स्पेस दे के लिखते हैं। नॉर्मल पेजेस के लिए point five and point seven mm best होते हैं। अगर आपको कर्सिव लिखना है तो आप पॉइंट फाइव के साथ जाइए, या फिर मेजोरिटी ऑफ जो जनता है उसको ज़ीरो पॉइंट सेवन एम बहुत पसंद आने वाला है।